Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे kaju katli. Kaju katli खाने में जितनी ही स्वादिष्ट होती है, बनाने में उतनी ही कम समय लगती है। बस 10 मिनट में kaju katli बनकर तैयार हो जाएगी। आप मेरे इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। kaju katli बनाने के लिए हम यहाँ टुकड़े वाले काजू यूज़ कर रहे हैं। यहाँ हम मेजरिंग कप से 150 ग्राम काजू लिए हैं। एक कप ये काजू है। इसका हमें पाउडर बनाना है। शुगर हम लेंगे चीनी आधा कप यानी 75 ग्राम, दो चम्मच लेंगे घी और पानी हमें चाहिए एक चौथाई कप से थोड़ा कम यानी कि छः बड़े चम्मच। दो इलायची का पाउडर हमें बना कर लेना है और गार्निशिंग के लिए थोड़े से बारीक कटे हुए पिस्ता। सबसे पहले हम एक जार लेंगे, उसमें हम सारे काजू को डाल देंगे। काजू का हमें बहुत ही बारीक पाउडर बनाना है। बस इस बात का ध्यान रखें कि लगातार हमें इसे नहीं चलाना है। तीन चार सेकेंड के लिए चलाएं, फिर खोलें, फिर इसे चलाएं इस तरह से चम्मच से और फिर बंद करके फिर इसे चलाएं। इस तरह से आप इसे पाउडर बना लें, लगातार इसे नहीं चलाना है। ये देखिए हमारा बहुत ही बारीक पाउडर बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम एक स्ट्रेनर लेंगे या फिर चलनी, उसमें हम इसे छान लेंगे। आप इस प्रोसेस को ज़रूर करें। इससे क्या होगा कि हमारा जितना भी बारीक पाउडर है तो वो अलग हो जाएगा और दरदरा और जितने भी अगर काजू के बड़े टुकड़े हैं वो अलग हो जाएंगे। तो ये देखिए हमारा फाइन पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अब हम गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे। पैन हमारा गर्म हो गया है तो हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो यहाँ हम आधा कप चीनी डाल रहे हैं। चीनी डालने के बाद आप इसमें पानी डाल दें और इसे मीडियम फ्लेम पर चीनी मेल्ट होने तक पकाएं। हमें यहाँ एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनाना है, बस चीनी मेल्ट होने तक पकाना है। चीनी हमारा जैसे ही डिज़ोल्व हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे ये इलायची का पाउडर। तो दो इलायची का पाउडर बनाकर आप डाल दें और चाशनी में अच्छे से इसे मिला दें। तो ये देखिए चीनी हमारा अच्छे से डिज़ोल्व हो गया है। तो हम इसमें ये काजू के पाउडर को डाल देंगे। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसकी जमने वाली कंसिस्टेंसी ना हो जाए, यानी कि तीन से चार मिनट तक इसे हम पकाएंगे लो फ्लेम पर। जब हमारा काजू का पेस्ट जो है वो पैन को छोड़ने लगेगा, अलग होने लगेगा और जमने वाली इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी, इसका मतलब कि हमारा काजू का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो आप बीच में क्या करें, दो मिनट के बाद इसमें एक चम्मच घी डाल दें। एक चम्मच घी डालने के बाद हम इसे अच्छे से फिर से मिला देंगे और इसे चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम लो रखें। तो ये देखिए पैन से हमारा काजू का पेस्ट है वो अलग होने लगा है और इसकी जमने वाली कंसिस्टेंसी भी हो गई है। इसका मतलब है कि ये परफेक्ट है।
ये देखिए, तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम प्लेट में एक चम्मच घी डालेंगे और इसे पूरे प्लेट में ग्रीस कर देंगे इस तरह से। उसके बाद हम इसमें काजू के पेस्ट को डाल देंगे और इसे चम्मच से इस तरह से ठंडा कर लेंगे। पूरा ठंडा नहीं करना है और ना ही ज़्यादा गर्म रहना चाहिए, बस इतना कि आप इसे हाथ से टच कर सकें। तो आप इसे इस तरह से फैलाते रहें ताकि हल्का ठंडा हो जाए। अब हम थोड़े से हाथ में घी लगा लेंगे और इसका एक डो बना लेंगे। तो दो से तीन मिनट पहले आप इसे मिला लें इस तरह से और इसे सॉफ्ट बना लें। तो इसका इस तरह से डो बना लेना है हमें। ये अभी भी थोड़ा गर्म है तो इसलिए इसे सावधानी से करें। उसके बाद हम एक बटर पेपर लेंगे और इसके ऊपर हम काजू के डो को रख देंगे और फिर इसे बेलेंगे। तो अब आप इसे हल्के हाथों से बस बेलें। आप चाहे तो बिना बटर पेपर के भी इसे बेल सकते हैं। बेलन में हल्का सा घी लगा दें और उसके बाद इसे बेल लें। kaju katli की थिकनेस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपको पतली kaju katli पसंद है तो आप थोड़ी पतली बेलें या फिर थोड़ी थिक चाहिए तो आप इसे थिक बेलें। अब हम ये किनारे के एजेस को इस तरह से कट कर लेंगे। ये चारों तरफ से आप इसे कट कर लें और अब हम इसे डायमंड शेप में कट करेंगे या फिर आप स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हैं। तो आप इसे सावधानी से इस तरह से कट कर लें। आप kaju katli की थिकनेस अपने हिसाब से रखें। अगर आप पतली kaju katli बनाएंगे तो ये ज़्यादा क्वांटिटी में बनेगी। यहाँ हम डेढ़ सौ ग्राम काजू में अठारह पीस kaju katli बनाकर तैयार किए हैं। तो ये देखिए हमारा kaju katli बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही सॉफ्ट बना है ये, बहुत ही मुलायम। हम इसे तोड़ कर दिखाते हैं। ये देखिए इसमें कोई भी मिलावट नहीं है, बस ये काजू से बनाई गई kaju katli है। हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो आप सारे कत-, kaju katli को इस प्लेट में रख दें और इसके ऊपर पिस्ता से गार्निश कर दें। ये ऑप्शनल है। तो ये देखिए हमारा सारा kaju katli बनकर तैयार हो गया है। आप इस kaju katli को एयर टाइट डब्बे में रखकर एक से डेढ़ महीने तक आराम से खा सकते हैं। आप इस kaju katli की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।